Good morning friends and welcome to my channel. मेरा नाम लता है और मैं इंडिया में रहती हूँ। सामने जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये एक डबल बेड की डिज़ाइनर bedsheet है। आज मैं आपके साथ इसी का एक DIY share करूँगी और आपसे आशा भी करती हूँ कि अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो आप काइंडली मेरे channel को subscribe ज़रूर करें और आपको अगर ये video पसंद आए तो share and like ज़रूर कर लें। ये है एक और दूसरी bedsheet है, ये भी डिज़ाइनर है और काफ़ी महंगी ये आई थी। दरअसल ये दोनों बेडशीट्स मेरी माँ ने मेरे लिए ख़रीदी थी ताकि वो शादी में मुझे गिफ्ट कर सकें, बट अनफॉर्चुनेटली उनकी काफ़ी जल्दी डेथ हो गई। तो मेरी दादी ने ये मेरे को इस तरह की ग्यारह बेडशीट्स दी थी शादी के बाद, जो सभी की सभी मेरी माँ ने पहले से ही ख़रीद के रखी थी। पर शादी हो जाती, इतनी ज़्यादा उम्र तो होती नहीं है, लाइफ का एक्सपीरियंस कुछ होता नहीं है, तो मैंने क्या करा, इसको घर में ही धो लिया। मुझे मालूम ही नहीं था कि इनको हमें ड्राई क्लीन कराना चाहिए। तो इन चादरों को इस्तेमाल करने लायक बनाने के लिए फिर मैंने क्या किया है, ये एक सफ़ेद कपड़ा मेरे पास रखा हुआ था, ये मैंने एम्ब्रॉयडरी करने के लिए, पिलो कवर्स बनाने के लिए ख़रीदा था। तीन मीटर का ये कपड़ा है, ये आपको किसी भी हैंडलूम चादरों की दुकानों पे मिल जाएगा। इसको केसमेंट का क्लॉथ भी बोलते हैं, या आप उनको बोलें कोई थिक क्लॉथ दे दें। तो चलें फिर मैं आपको इस चादर को बेड पे बिछा के दिखाती हूँ। आप खुद ही देखें ये कितनी ज़्यादा श्रिंक हो गई है और ये तो फिक्स भी नहीं हो रही है बेड के ऊपर। बस इसी तरीके की गलतियाँ होती हैं जो छोटी न्यूली मैरिड लड़कियाँ कर लेती हैं। तो मैंने सोचा कि क्योंकि ये मेरी माँ की निशानी है और इन इस चादर को छूने से मुझे बहुत अच्छी सी फीलिंग भी आती है, मैं इनको फिर इन दोनों को मैं re-use करने के लायक बनाना आज सोच रही थी। और मैंने सोचा मैं अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर कर दूं, क्योंकि ये प्रॉब्लम हम लेडीज़ को सभी को घर में आती ही है, क्योंकि घर का मैनेजमेंट करना सब हमारी ज़िम्मेदारी होता है और कई सारी चीज़ें हम ख़रीद लाते हैं पर कुछ ना कुछ डिफ़ेक्ट होने की वजह से फिर हम उनको इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं और नई चीज़ें ख़रीदते रहते हैं। तो चलें फिर video की शुरुआत करते हैं। ये मैं दस दस इंच की चौड़े चौड़ी पट्टियाँ काट रही हूँ उस वाइट कॉटन क्लॉथ की। आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं और आप किसी भी तरीके का कपड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि ज़्यादा महंगा ना हो, क्योंकि है आफ्टर ऑल ये पुरानी है। और अगर घर पे आपके कोई और चादर रखी हो जो मिक्स एंड मैच हो जाए तो आप उसको भी ले सकते हैं। तो ये जो वाइट कपड़े की मैंने चार लंबी सी पट्टियाँ काट ली और अभी आप देख रहे होंगे मशीन की सहायता से मैं इनके जो एक बॉर्डर है उसको फ़ोल्ड कर दे रही हूँ। ये इसलिए कि नीचे से धागे ना लटकें। आप चाहें तो पीको भी करवा सकते हैं, पर फिर एक समस्या आती है पीको कराने के लिए बाज़ार जाना, फिर भीड़ भाड़।
और कई तरीके की मुसीबतें हैं, मास्क लगाओ, हाथ सैनिटाइज़ करो। तो मैंने सोचा मैं घर पे ही इसको कर लेती हूँ। ये वाली चादर देखिए, ये भी मुझे बहुत पसंद है और इसका भी यही हश्र मैंने कर दिया। तो आज मैं आपके साथ एक चादर का DIY share करूँगी कि कैसे उसको मैं ठीक करने वाली हूँ और उसको इस्तेमाल भी मैं करूँगी। और दूसरी चादर का मैं बाद में कुछ नया तरीके से उसको मैं upcycle करके फिर आपके साथ शेयर करूँगी, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाने वाला है और आपको फिर बहुत बोरियत होगी। ये देखें, एक जो किनारा था उस पर मैंने ये वाइट वाला कपड़ा स्टिच कर लिया। अब सेकंड वाले जो पोर्शन है उस पर मैं स्टिच कर दे रही हूँ। वैसे ये काम काफ़ी धीरे धीरे करना है क्योंकि हमारे घरों की जो नॉर्मल सिलाई मशीन होती है उसकी सुई इतना मोटी नहीं होती है कि हम इतना मोटा कपड़ा उस पर सिल सकें। और मैंने वैसे ये बहुत धीरे धीरे सिलाई करी है, पर वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके आपको मैं ये बना के दिखा रही हूँ वीडियो। ये देखें, ये वाला बॉर्डर यहाँ पे स्टिच हो गया। अगला जो हम कपड़ा जोड़ेंगे तो हम जो कपड़ा सिला हुआ है उसके इस पोर्शन पे रख के और लंबी सिलाई लगा देंगे, यहाँ तक पूरी सिलाई आखिर तक। इसी तरीके से हमने चारों तरफ से करना है। और ये जो पोर्शन है इसको मैं काटूंगी नहीं, इसको अंदर ही मोड़ दूंगी और एक नीट सी लुक आ जाएगी। और काटने से कभी ऐसा भी हो सकता है कि ख़राब ही ना हो जाए और सारे धागे ना निकलने लगें और फिर उनको पीको कराने के लिए फिर बाज़ार भागना पड़े। तो बेहतर है कि आप चादर को कट ही ना करें, बस नॉर्मली ऐसे ही उस पर कपड़ा सिल दें। ये देखें, मैंने दो एजेस पे तो ये वाइट कपड़ा सिल लिया है। ये थोड़ा सा हल्का हल्का सा आपको झालर टाइप लग रहा है। प्रेस करके ये सब ठीक हो गया। और आप देखें ये बेड पे बिछी हुई काफ़ी सुंदर भी लग रही है। इसका कलर भी बड़ा सूदिंग है, आँखों को बहुत सुकून देता है। और ये मैं अब इसको इस्तेमाल भी कर लूँगी। काफ़ी सालों से ये बेडशीट ऐसे ही पड़ी हुई थी और मुझे बड़ी गिल्ट होती थी कि मैं इसको इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। होप आपको भी ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताएं। अपना बहुत सा ख्याल रखें। Stay healthy, stay happy, stay home.